गुड इवनिंग साथियों, problem solver में आप सबों का स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे मैथमेटिक्स। तो मैथमेटिक्स के फोर्टी क्वेश्चन सेट वन हमारा रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> क्लास नाइन का सेट वन का सबसे पहला क्वेश्चन, निम्नांकित में कौन अपरिमेय संख्या है? पहला ऑप्शन है रूट उनचास, तो रूट उनचास को लिख सकते हैं सात। दूसरा ऑप्शन है root under nine by sixteen, इसको लिख सकते हैं थ्री बाई फोर। तीसरा ऑप्शन है रूट फाइव, इसको तोड़ नहीं सकते हैं। चौथा ऑप्शन है root twenty by root five, ये रूट चार आएगा, रूट चार मतलब दो। तो यहाँ पे पूछा गया है अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या उसको कहते हैं जिसको हम पी बाई क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं। तो पहला ऑप्शन को सात बटा एक लिख सकते हैं, ये पी बाई क्यू है। सेकेंड ऑप्शन को थ्री बाई फोर लिख सकते हैं, ये भी पी बाई क्यू है। थर्ड ऑप्शन को हम नहीं लिख सकते हैं, इससे रूट से फाइव अलग हो ही नहीं सकता है। और फोर्थ ऑप्शन को टू लिख सकते हैं, मीन्स टू बाई वन लिख सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है? तो वन बाई टू, देखिए पी बाई क्यू के रूप में ये शान दशमलव है, दो से एक को डिवाइड देंगे तो जीरो पॉइंट फाइव आता है, तो शान दशमलव को मैथ में परिमेय कहा जाता है। तो ये हमारा option number two. Next question पूछा गया है zero point zero point four three bar किसके बराबर है? तो इसकी एक आसान सा तरीका होता है, पॉइंट को हटा दीजिए, कितना आया फोर्टी थ्री। बार कितने पे लगा हुआ है, एक पर, तो एक नाइन लिख दीजिए। बार कितने पर नहीं है, फोर पर, मतलब एक डिजिट पर, तो नाइन्टी लिख दीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी थ्री बाई नाइन्टी। तो ये ऑप्शन नंबर थ्री। यहाँ पर क्वेश्चन मिस है साथियों, ये फोर फोर थ्री है, यहाँ पर फोर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है 125 का पावर एक बटा तीन कितना होगा? तो 125 का घनमूल निकालना है मुझे, एक बटा तीन मीन्स क्या, 125 का घनमूल निकालना है, तो 125 को लिखा जा सकता है पाँच गुना पाँच गुना पाँच, तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Five plus root five multiply five minus root five, देखिए ये a plus b into a minus b का फॉर्मेट है, तो ये हो जाएगा a square minus b square. तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस और रूट फाइव का स्क्वायर फाइव, तो पच्चीस माइनस फाइव बीस, तो इसका राइट आंसर बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है इनमें से कौन बहुपद है? तो पहला सेकेंड ऑप्शन को देखिए, यहाँ पर y नीचे पर है, बहुपद में कोई भी चर नीचे नहीं आ सकता है, तो दो नंबर आंसर नहीं होगा। यहाँ पर देखिए टी चर है रूट में है, तो रूट में आंसर हो नहीं सकता है। यहाँ पर देखिए x नीचे में है, तो ये आंसर हो नहीं सकता है, तो ये हमारा बहुपद हो जाएगा, क्योंकि ये a x square plus b x plus c equal to zero के फॉर्मेट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है बहुपद five y six minus four y square minus six की घात क्या है? तो घात किसे कहते हैं, चर का मैक्सिमम पावर को। तो यहाँ पे चर क्या है, y है, y का पावर सिक्स है, y का पावर स्क्वायर है, तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्स। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ।
इनमें से एक चर बहुपद कौन है? तो देखिए फ़र्स्ट ऑप्शन में, फ़र्स्ट ऑप्शन में रूट में है, ये बहुपद ही नहीं है। सेकेंड ऑप्शन में एक्स नीचे आ गया, ये भी बहुपद नहीं है। थर्ड ऑप्शन में बहुपद है, लेकिन इसमें तीन चर है, एक्स वाई टी, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया पी एक्स बराबर टू एक्स प्लस फाइव के शून्य ज्ञात करें। तो शून्य कैसे निकालते हैं? शून्यक निकालने के लिए दिए हुए बहुपद को शून्य के बराबर कर देते हैं। तो two x plus five equal to zero, तो यहाँ से टू एक्स इक्वल टू कितना आएगा? माइनस फाइव, तो एक्स इक्वल टू कितना आएगा? माइनस फाइव बाई टू। तो इस प्रश्न का राइट उत्तर minus five by two. Next question पूछा गया है x plus x plus x plus zero को से एक्स क्यूब प्लस वन को भाग देने पर शेषफल क्या मिलेगा? तो एक्स एक्स प्लस से भाग देना है मुझे, तो शेषफल क्या मिलेगा? तो एक्स प्लस, मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन शायद मिसप्रिंट है, यहाँ क्वेश्चन में होना चाहिए एक्स प्लस वन, तो ये मिसप्रिंट है, यहाँ पे एक्स प्लस वन होना चाहिए। तो देखिए जिस किसी से ही भाग दिया जाता है मैथ में तो वो जीरो के बराबर हो जाता है। तो x plus one equal to zero, तो x equal to minus one. अब x equal to minus one यहाँ रख दीजिए आप, माइनस वन का cube minus one minus one plus one zero, तो इसका right answer zero. Next question पूछा गया है क्या x plus one x cube plus x square plus x plus one का गुणनखंड है? तो इसके लिए क्या करेंगे, सेम प्रोसीजर अप्लाई करेंगे। एक्स प्लस वन को चेक करना है तो एक्स प्लस वन जीरो के बराबर कर देंगे। तो यहाँ पे एक्स प्लस वन जैसे जीरो बराबर करेंगे तो एक्स बराबर माइनस वन होगा, माइनस वन का cube minus one, minus one का स्क्वायर प्लस वन, अगेन ये माइनस वन, अगेन ये plus one, plus minus plus minus cut जाएगा, जीरो आ जा रहा है तो आंसर यस। नेक्स्ट पूछा गया है x square minus y square किसके बराबर होता है? तो a square minus b square क्या होता है? A plus b a minus b, एक बार तोड़ो एक बार जोड़ो, तो answer number three. Next question पूछा गया है क्या रेखिक समीकरण y equal to three x का आलेख मूल बिंदु से होकर जाता है? मूल बिंदु मीन्स होता है जीरो जीरो, मूल बिंदु मीन्स जीरो जीरो, यानी एक्स भी जीरो वाई भी जीरो। तो यहाँ पर वाई जीरो रखिए और तीन गुना जीरो तो जीरो जीरो बराबर जीरो, ये सेटिस्फाइड कर रहा है तो आंसर हो जाएगा हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है वाई अक्ष पर एक बिंदु का निर्देशांक क्या होता है? तो वाई अक्ष पर एक्स जीरो हो जाता है, वाई अक्ष पर एक्स जीरो हो जाता है। ऑप्शन दो और चार में एक्स जीरो नहीं है, ये गलत है। एक और तीन में जीरो है, लेकिन वाई अक्ष पर एक्स जीरो होता है, वाई नहीं होता है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। वाई जिसका अक्ष पूछेगा वो रहेगा, तो वाई अक्ष पर वाई रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है आकृति में बी का निर्देशांक क्या है? तो देखिए बी यहाँ पर है, निर्देशांक हम लोग कैसे निकालते हैं? एक्स को वाई। तो ये एक्स को कहाँ टच कर रहा है? थ्री में। वाई को कहाँ टच कर रहा है? माइनस टू में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Three comma minus two. Next question पूछा गया है, यूक्लिड का कथन कि वे वस्तुएँ जो एक ही वस्तु के बराबर हो एक दूसरे के बराबर हो जाती है, बराबर वस्तुएँ दूसरे के बराबर हो जाती है। तो ये यूक्लिड का कहना है। तो इसे मैथ में हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम अभिगृहित कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? अभिगृहित। अभिगृहित वह कथन होता है जिसका उपयोग किसी दूसरे को सिद्ध करने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहा गया है, रेखाएँ समांतर होती है यदि वे प्रतिच्छेद नहीं करती, तो ये किस तरह का कथन है? तो चलिए देखते हैं, ऑप्शन दिया गया यहाँ पर <clears throat> अभिगृहित है, परिभाषा है, अभिधारणा है या उपपत्ति है। तो ये हमारा अभिधारणा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, किसी त्रिभुज का प्रत्येक कोण अन्य दो कोणों के योग से कम हो जाता है। तो अगर दो कोण का योग तीसरे से कम हो जाता है तो ये न्यूनकोण त्रिभुज होगा। ये कैसा त्रिभुज होगा? न्यूनकोण त्रिभुज होगा। क्यों? आप इसको चेक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे बोला गया किसी त्रिभुज का प्रत्येक कोण अन्य दो कोणों के योग से कम है। तो जैसे एक त्रिभुज ले लेते हैं, <clears throat> साठ, सत्तर और पचास डिग्री, तीनों को जोड़िए आप, छः सात तेरह पाँच एक सौ अस्सी डिग्री बन रहा है। तो यहाँ पर देखिए तीनों का तीनों कोण जो है, तीनों का तीनों कोण नब्बे से छोटा है और तीनों कोण मिलके एक त्रिभुज बना दे रहा है। तो न्यून कोण होगा, ये क्या होगा? न्यून कोण त्रिभुज। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, आकृति में पी क्यू समांतर आर एस है और एंगल एम एक्स क्यू बराबर एक सौ पैंतीस है। क्वेश्चन बोला गया एम एक्स एम वाई निकालिए, एक्स एम वाई निकालिए। तो इसमें आपको क्या करना है, ये और ये समांतर है, ये 135 है, तो 180 में 135 को घटा दीजिए क्योंकि ये एक रेखिक युग्म बना रहा है। तो ये कितना आ जाएगा आपका 45। ओके, ये आ जाएगा 45। नेक्स्ट यहाँ पे आपका 40 है, तो ये रेखिक युग्म बना रहा है आर एस, तो ये आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा 140। ओके, ये आ जाएगा 140। अब <clears throat> आपका यहाँ पे एक इसके समांतर एक लाइन खींच दीजिए आप इस तरह। अब देखिए ये और ये जेड बन रहा है एकांतर कोण, तो ये भी हो जाएगा 45 डिग्री। ओके, ये और ये एक बन रहा है एकांतर कोण, तो ये हो जाएगा 40 डिग्री। अब ये दोनों को आप जोड़ दीजिए, 45 और 40, 45 और 40 को आप ऐड कर दीजिए, पचासी डिग्री। तो इसका राइट आंसर पचासी डिग्री।
ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, आकृति में ओपी समांतर आरएस है, ओपी समांतर आरएस है, जी है, दिख रहा है रेल के पटरी जैसा। एंगल ओ पी क्यू एक सौ दस degree, angle O P Q एक सौ दस degree, angle Q R S one thirty degree है। आपको पूछा गया पी क्यू आर। तो जनरली जब इस तरह का क्वेश्चन हो ना, इस तरह का क्वेश्चन हो तो आपको क्या करना है, आप पहले ये दोनों को जोड़ दीजिए, एक सौ दस और एक सौ तीस कितना आएगा, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस आएगा। या फिर आप इसको देखिए इस तरह बनाइए, आप ये एक सौ दस है, ये एक रेखा है, ये दोनों समांतर रेखा है, ये तिर्यक रेखा है, इसको काट रहा है तो ये रेखिक युग्म बन जाएगा, ये हो जाएगा सत्तर डिग्री। ये अगर एक सौ तीस है, इसको इसके समांतर खींच दीजिए, ये बन जाएगा पचास डिग्री। सत्तर पचास कितना हुआ, एक सौ बीस। अब देखिए ये आपका रेखा बन गया ये, तो ये कितना हो जाएगा साठ डिग्री, तो इसका राइट आंसर साठ डिग्री। ओके, एक सौ दस, एक सौ तीस आपका हो गया अब दो सौ चालीस। ओके, तो एक सौ दस के लिए इधर सत्तर, एक सौ तीस के लिए उधर पचास, तो आपको इसको माइनस कर देना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए का जगह लेगा पी, तो देखिए ऑप्शन में ए में ए का जगह ले रहा है पी, और बी का जगह ले रहा है क्यू, बी का जगह ले रहा है क्यू, और ए बी का जगह ले रहा है पी क्यू। देखिए ए बी का जगह ले रहा है पी क्यू, तो ऑप्शन वन ही यहाँ पे राइट है। त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर क्या हो जाएगा, सर्वांग सम हो जाएगा। समकोण त्रिभुज का सबसे लंबी भुजा क्या कहते हैं, ये आप सब जानते हैं, कर्ण कहते हैं। समकोण त्रिभुज की सबसे लंबी भुजा को कर्ण कहते हैं। लंबी भुजा के अपोजिट में 90 डिग्री बनता है, तो किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे लंबी भुजा आती है। तो इस पिक्चर में मेरा ए सी लंबी भुजा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर ए सी है, बी बराबर सत्तर है, तो ए बराबर कितना होगा। तो देखिए पिक्चर में आपको दिखा देता हूँ, ये A B C, A B बराबर ए सी है, तो ए बी बराबर ए सी है, तो ए बी का विपरीत कोण क्या है सी, ए सी का क्या है बी, तो बी और सी बराबर हो जाएगा। बी दिया हुआ है सत्तर, तो सी भी हो जाएगा सत्तर, तो बी और सी सत्तर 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 एक सौ चालीस, त्रिभुज बनने के लिए एक सौ अस्सी, तो बच कितना रहा चालीस, तो ऑप्शन वन ये हो जाएगा चालीस। एक चतुर्भुज के कोण तीन अनुपात पाँच अनुपात नौ अनुपात तेरह के अनुपात में इसका सबसे छोटा कोण क्या है? तो देखिए सबसे छोटा कोण क्या है, तीन है।
आनुपातिक योग कितना रहा है? पाँच तीन आठ नौ सत्रह दस सत्ताईस तीन तीस। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि टोटल चारों कोण का वैल्यू तीस है तो तीस में से छोटा का वैल्यू तीन है। बट मुझे मालूम है कि चतुर्भुज के सारे अंतःकोण का योग कितना होता है? तीन सौ साठ डिग्री। तो सबसे छोटा निकालने बोला गया है तो सबसे छोटा का आनुपातिक वैल्यू लिख दीजिए, आनुपातिक योग को नीचे लिख दीजिए और 360 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। यही इसकी आसान तरीका है। ज़ीरो ज़ीरो कट गया, थ्री थ्री कट गया, तो कितना आंसर आ रहा है? छत्तीस डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, किसी आयत की क्रमागत भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने से बनने वाली आकृति, तो ये समचतुर्भुज होता है। पिक्चर ऐसा होता है, देखिए ये आयत है, ओके, ये आयत है ए बी सी डी, ये आपका आयत है। क्वेश्चन बोला आयत की क्रमागत भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने से, तो क्रमागत भुजा क्या ए बी, इसका मध्य बिंदु यहाँ पर, बी सी का मध्य बिंदु यहाँ पर, सी डी का मध्य बिंदु यहाँ पर, ए डी का मध्य बिंदु यहाँ पर, इसको बोला गया मिला दीजिए आप, इस तरह मिला दीजिए आप। तो ये आपको आकृति जो दिख रही है, आप गौर से देखिए, कुछ समचतुर्भुज टाइप से दिख रही है, ओके, ये समचतुर्भुज हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 26, आकृति में ए बी सी त्रिभुज है, इसमें डी बी सी का मध्य बिंदु, डी जो है बी सी का मध्य बिंदु है, ई जो है ए डी का मध्य बिंदु है, ये जो ई है ये ए डी का मध्य बिंदु है। तो त्रिभुज बी ई डी का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए त्रिभुज ए बी डी में ई जो है मध्य बिंदु है, ई मध्य बिंदु है तो ये और ये बराबर होगा, और इसका मतलब ये हो जाएगा कि बी माध्यिका है, क्योंकि माध्यिका जो है, माध्यिका जो है विपरीत भुजा को बराबर भागों में बांट देती है। तो ई मध्य बिंदु है तो ए ई बराबर डी हो जाएगा, ई ए डी का मध्य बिंदु है और इस कारण माध्यिका जो है त्रिभुज को दो बराबर भाग में बांट देती है। तो अगर हम बी ई डी का क्षेत्रफल को वन माने तो बी ई ए का भी क्षेत्रफल वन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक प्रमेय होता है, त्रिभुज की माध्यिका त्रिभुज को दो बराबर भाग में बांटती है। तो ई हमारा मध्य बिंदु है ए डी का, ये तभी हो सकता है जब बी ई माध्यिका है। तो अगर हमने मान लिया कि बी डी का क्षेत्रफल वन यूनिट है तो बी ई का भी, ए का भी क्षेत्रफल वन यूनिट हो जाएगा। तो वन वन कितना हो गया? टू। आगे देखिए आप, आगे लिखा गया था डी बी सी का मध्य बिंदु है, डी अगर बी सी का मध्य बिंदु होगा तो ए डी भी माध्यिका हो जाएगा, ए डी भी माध्यिका हो जाएगा, ए डी भी त्रिभुज को दो बराबर भाग में बांट देगा। तो देखिए ए डी बी एक त्रिभुज है, ए डी सी एक त्रिभुज है। देखिए तो ए डी बी का क्षेत्रफल कितना है? वन वन टू, तो ए डी सी का भी क्या आ जाएगा? टू। तो क्वेश्चन बोला गया है बी ई डी का वैल्यू बताइए। तो देखिए बी ई डी का वैल्यू कितना है? बी ई डी का वैल्यू वन है। अब पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल का वैल्यू कितना है? तो one one two two four है। तो इसका आंसर वन बाय फोर हो जाएगा। ये आपका ऑप्शन नंबर वन में लिखा गया है।
नेक्स्ट देखिए, यदि ए बी सी एक त्रिभुज है तो तीनों शीर्ष बिंदु ए बी और सी से कितने वृत्त खींचे जा सकते हैं? देखिए आपका एक प्रमेय ही होता है ये कि अगर ए बी सी त्रिभुज है तो त्रिभुज भुजा बनाने के लिए तीन बिंदु चाहिए, तीन भुजा चाहिए, तीन कोण चाहिए। तो ए बी सी क्वेश्चन बोला गया ए बी सी त्रिभुज है, तीनों शीर्ष बिंदु ए बी सी से कितने वृत्त खींचे जा सकते हैं? तो जब भी इसको हम इस तरह मिलाएंगे तो ये आपका एक ही वृत्त आएगा, तो इसका आंसर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है किसी वृत्त का एडी एक व्यास है, तो ये एक वृत्त है, इसका एडी एक व्यास है, ये आपका एडी एक व्यास है। व्यास क्या होता है? केंद्र से होकर गुजरता है। और ए बी एक जीवा है, एडी दिया हुआ है चौंतीस सेंटीमीटर, एडी चौंतीस सेंटीमीटर है, ए बी तीस सेंटीमीटर है। वृत्त के केंद्र से ए बी की दूरी ज्ञात करें, वृत्त के केंद्र से ए बी की दूरी ज्ञात करें। तो ये ए डी है, ये आपका इस तरह ए बी होगा, ये आपका ए बी होगा। वृत्त के केंद्र से मुझे ए बी की दूरी ज्ञात करना है, तो ये कुछ ऐसा जाएगा। अब एक चीज़ ध्यान दीजिए आप, ए डी आपका व्यास है, तो ए डी अगर व्यास है तो त्रिज्या आधा आधा हो जाएगा, तो ए ओ और ओ डी बराबर हो जाएगा। तो हमारे पास ए डी है चौंतीस, तो ए ओ हो जाएगा इसका आधा सत्रह, ए ओ हो जाएगा सत्रह। ओके, नेक्स्ट ए बी हमारे पास है जीवा और ए बी है तीस सेंटीमीटर। तो एक प्रमेय होता है केंद्र से जीवा पर लंब डालने से जीवा समद्विभाजित हो जाती है, तो ये ए बी दो भाग में विभाजित हो जाएगा। ओके, मान लीजिए पी है तो ए पी हो जाएगा कितना, पंद्रह। केंद्र से बीच की दूरी यानी मुझे, मुझे क्या निकालने बोला गया, ओ पी। तो ओ पी देखिए, ओ पी जो है ये लंब आ रहा है, ओ पी क्या आ रहा है, लंब, ओ पी आ रहा है लंब। तो लंब क्या होता है, कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर। तो सत्रह का स्क्वायर, सत्रह का स्क्वायर में मुझे पंद्रह का स्क्वायर को घटा देना है, सत्रह का स्क्वायर में मुझे पंद्रह का स्क्वायर को घटा देना है। तो रूट अंडर सत्रह का स्क्वायर माइनस पंद्रह का स्क्वायर, तो टू एट नाइन माइनस पंद्रह का स्क्वायर दो दो पाँच। तो ये देखिए आप सिक्सटी फोर रूट में आ रहा है, इसका आंसर आ जाएगा एट। चलिए नेक्स्ट, पटरी और प्रकार की सहायता से कौन सा कोण नहीं बन सकता है? तो ये आपका सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव नहीं बन सकता है। देखिए <clears throat> इसको आप दो से गुना कीजिए, एक सौ तीस, एक सौ तीस बन सकता है, दो दूनी चार, दो से ये सॉरी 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 मैंने क्वेश्चन गलत पढ़ लिया। किसकी रचना की जा सकती है? तो सारे क्वेश्चन को आप दूसरे गुना करके देखिए। ये आएगा 130, ये आएगा 160, ये आएगा 144 और ये आएगा 135। तो देखिए पर, पटरी प्रकार से वही बन सकता है जो 15 का टेबल में आता है, जैसे 15 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, पचहत्तर डिग्री, तो ये 15 का टेबल में आ जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, टू रूट थ्री सेंटीमीटर भुजा वाले समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? देखिए समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है रूट थ्री बाय फोर गुना भुजा स्क्वायर। तो भुजा कितनी दी हुई है? टू रूट थ्री का स्क्वायर। ओके, तो टू रूट थ्री का स्क्वायर, इसको आप सोल्व कीजिए इधर, root three by four, okay, two root three का स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, चार चार का चार, three root three, three root three, root three का वैल्यू होता है one point seven three two, तो थ्री को आपको one point seven three two से मल्टीप्लाई करना है। देखिए तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तीन सात तीन इक्कीस के एक हाथ में दो, तीन दो पाँच, तो ऑप्शन नंबर वन आ रहा है, five point one nine six centimetre square. Next question बोला गया है, एक त्रिभुज की भुजाएँ 122 मीटर, 22 मीटर और 120 है, त्रिभुज का क्षेत्रफल। देखिए इसके लिए आपको हीरोन लगाना होगा, इसके लिए आपको हीरोन का पर, हीरोन का सूत्र लगाना होगा। तो ये आपका सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, फिर भी मैं बना के दिखा देता हूँ। तो ये आपका हो गया ए, ये आपका हो गया बी, ये आपका हो गया सी। आप अगर एस माइनस ए निकालोगे, सबसे पहले आप तीनों को जोड़ दीजिए, तीनों को जोड़ने से परिमाप आ जाएगा दो दो चार, नेक्स्ट बारह दो चौदह और बारह, बारह दूनी चौबीस, दो छब्बीस, दो सौ चौंसठ। इसका अर्ध परिमाप निकालोगे तो इसका आधा हो जाएगा, दो एक दो, दो तीन छः, दो दूनी चार, एक सौ बत्तीस आया। फिर आपको एस माइनस ए निकालना होगा, एस माइनस बी निकालना होगा, एस माइनस सी निकालना होगा। निकाल लीजिएगा और इस फॉर्मूले में आप डाल दीजिएगा, S, S minus A, S minus B, S minus C. आप कैलकुलेशन करके देखिएगा, ये तेरह सौ बीस आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर त्रिज्या वाले गोले का आयतन क्या होता है? तो गोला का आयतन होता है four by three pi r cube. Next question पूछा गया, एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल एक सौ चौवन है तो गोले का आयतन क्या होगा? देखिए गोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो क्वेश्चन में फोर पाई आर स्क्वायर दिया एक सौ चौवन, तो यहाँ से आर स्क्वायर हो जाएगा एक सौ चौवन बाय फोर पाई।
फोर पाई, तो पाई बाईस बटा सात, तो सात को ऊपर भेज दीजिए आप। ओके, बाईस का पाड़ा में सात बार में एक सौ चौवन आता है, तो आर स्क्वायर आ रहा है उनचास बाई चार, तो आर आ जाएगा सात बाई दो। क्वेश्चन बोला गया गोला का आयतन, तो गोला का आयतन होता है four by three pi, okay, R cube, R कितना है सेवन बाई टू, तो seven by two multiply seven by two multiply seven by two. आपको इसको सॉल्व करना है, सॉल्व करने से आपका आंसर आएगा option number one. Next question पूछा गया है, आठ सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर बीमाओं वाले एक आयताकार बॉक्स में रखे जा सकने वाले लंबे पेंसिल की लंबाई। तो ये आप कैलकुलेशन कर लीजिएगा, मैं फार्मूला बता देता हूँ। लंबे बॉक्स की लंबाई, लंबे पेंसिल की लंबाई, लंबे छड़ की लंबाई, ऐसा जब भी क्वेश्चन आए तो फार्मूला आपको यूज करना है root under L square plus B square plus H square. तो आठ का स्क्वायर चौंसठ, छः का स्क्वायर छत्तीस और पाँच का स्क्वायर पच्चीस। ओके, आप इसको जोड़ लीजिएगा, रूट निकाल लीजिएगा, इलेवन पॉइंट टू आएगा। किसी बेलन की त्रिज्या दुगनी ऊंचाई आधी कर जाए तो मूल बेलन नए बेलन का आयतन क्या होगा? तो देखिए पहले बेलन का आयतन क्या होगा, pi R square H. Next बेलन का आयतन क्या होगा, तो त्रिज्या को दुगनी कर दिया जाए तो आर का दुगना टू are, to are का स्क्वायर क्या हो जाएगा, फोर आर स्क्वायर. ओके, और ऊंचाई को बोला आधा कर दीजिए तो पहले एच था तो अब क्या हो जाएगा, एच बाई टू। अब यहाँ पे देखिए कैलकुलेशन, पाई आर स्क्वायर कट जाएगा, पाई आर स्क्वायर कट जाएगा। ओके, तो नीचे आ रहा है four H by two, four H by two, तो ऊपर हमारा बच रहा है एच, नीचे बच रहा है four H by two means two H, H H cut जा रहा है, one is to two. Next question पूछा गया वर्ग अंतराल पच्चीस से इकतीस का वर्ग चिन्ह क्या है? तो वर्ग चिन्ह कैसे निकालते हैं, ऊपरी सीमा निम्न सीमा को जोड़ के दो से भाग देते थे, पाँच एक छः, तीन दो पाँच, छप्पन भागा दो यानी अट्ठाईस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number three. Okay, next question पूछा गया है, दिए गए आंकड़े का माध्य निकालिए। तो माध्य क्या होता है, प्रेषणों का योग बटा प्रेषणों की संख्या। सारे को जोड़िए आप, दो तीन पाँच चार नौ पाँच चौदह जीरो चौदह एक पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस चार पच्चीस और तीन अट्ठाईस, आपका योग आया अट्ठाईस। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो अट्ठाईस को दस से भाग दीजिएगा, टू पॉइंट एट। आंकड़ों के अधिकतम और न्यूनतम मानों के अंतर को क्या कहते हैं, तो इसे परिसर कहते हैं। थर्टी एट नंबर का आंसर परिसर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, एक पासे को एक हज़ार बार फेंका जाता है तो दो जो संख्या दो आती है वो 150 बार आती है, इसके प्रायिकता क्या होता है? तो प्रायिकता क्या होता है? संभाव्य परिणाम या इच्छित परिणाम। तो इच्छित परिणाम क्या है? दो। दो कितने बार आया? 150 बार में। कितने बार में? हज़ार बार में से। इसका मतलब हज़ार बार फेंका गया, उसमें से 150 बार आया, तो प्रायिकता हो जाएगा 150 बाई थाउजेंड। इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, तो ये जीरो ये जीरो कट जाएगा, पाँच या पंद्रह, पाँच बीस, option number one. Next question बोला गया दो बच्चे वाले पंद्रह सौ परिवार का यादृच्छिक चयन किया। यादृच्छिक मतलब होता है अंदाजे बिना देखे सबको समान मानते हुए। परिवार में लड़कियों की दो संख्या वाले परिवार की संख्या चार सौ पचहत्तर है, इसकी प्रायिकता निकालना। तो प्रायिकता कैसे निकालते हैं? इच्छित परिणाम। तो इच्छित परिणाम कितना है? दो लड़की वाला कितना परिवार है? चार सौ पचहत्तर परिवार है। टोटल परिवार कितना है? पंद्रह सौ परिवार है। तो इसको आपको कैलकुलेशन करना है, तो कैलकुलेशन कीजिए आप। पाँच नम पैंतालीस, पच्चीस पच्चीस, पाँच या पंद्रह, तीन सौ, पाँच से डिवाइड दीजिए उन्नीस, छः, इसका ऑप्शन नंबर। तो ये थे आज के सेट वन के क्लास नाइन के चालीस मैथ्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। मैंने आपको अच्छे तरीके से समझा दिया, बाद बाकी आप प्रैक्टिस कीजिएगा। तो आज की वीडियो यहीं तक। Thanks for watching.